हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक महिला Pregnant कैसे होती है, तो आइए जानते हैं। pregnancy एक खूबसूरत पल है जिसे हर कपल अपने जीवन में कम से कम एक बार जीना चाहते हैं। गर्भधारण करना एक महिला के लिए उसके जीवन के सभी खास पलों में से एक होता है। pregnancy में सावधानियां बरतने के लिए एक कपल और खासकर महिला हर संभव कोशिश करती है। गर्भावस्था नौ महीने की एक प्रोसेस है। एक महिला के कंसीव करने से पहले भी एक प्रोसेस होती है। pregnancy और सेक्स से संबंधित सही जानकारी नहीं होने के कारण ज़्यादातर लोगों को यही लगता है कि सेक्स करने के बाद एक महिला गर्भधारण कर लेती है। हालांकि सच्चाई इससे थोड़ी अलग होती है। केवल सेक्स करने से एक महिला कंसीव नहीं करती है। एक महिला को अपने पति के साथ संबंध बनाने और कंसीव करने से पहले भी pregnancy के कई चरण होते हैं जो गर्भधारण की सफलता और असफलता की बड़ी भूमिका निभाते हैं। अगर आप भी माँ बनना चाहती हैं तो आपके मन में भी ये क्वेश्चन जरूर उठता होगा कि Pregnant कैसे होते हैं। तो दोस्तों, pregnancy में पुरुष और स्त्री के प्रजनन अंग सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। यही कारण है कि गर्भधारण की प्रक्रिया शुरू होने से पहले एक स्त्री यानी कि एक औरत और आदमी दोनों के प्रजनन अंगों का स्वास्थ्य होना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। pregnancy की लगभग पूरी प्रक्रिया एक महिला के शरीर में घटित होती है, इसीलिए महिला के प्रजनन अंगों का सेहतमंद होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। महिला के प्रजनन अंगों में ओवरी और फैलोपियन ट्यूब सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण अंग होते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि ओवरी क्या है। ओवरी को अंडाशय के नाम से भी जाना जाता है। एक महिला को कंसीव करने में ओवरी की भूमिका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। ओवरी में ही एग्स या फिर अंडे बनते हैं जो आगे स्पर्म के साथ फर्टिलाइज होते हैं और फिर pregnancy की प्रक्रिया आगे बढ़ती है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन नाम के हार्मोन का निर्माण भी ओवरी में ही होता है। जब एक महिला गर्भधारण करती है तो उस दौरान उसके ओवरी का आकार यानी कि शेप भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि छोटे ओवरी में अंडों की संख्या बहुत कम होती है। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं फैलोपियन ट्यूब क्या है। फैलोपियन ट्यूब अंडे को अंडाशय से गर्भाशय तक ले जाने के लिए एक रास्ते का काम करता है। फैलोपियन ट्यूब के अंदरूनी हिस्से की शारीरिक संरचना अंडों को गर्भाशय की ओर तैरने और पोषक तत्वों की आपूर्ति करने में मदद करता है। लेकिन फैलोपियन ट्यूब में किसी प्रकार की खराबी होने के कारण महिला को कंसीव करने में काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं pregnancy के लिए एक आदमी के सबसे महत्वपूर्ण अंग। पुरुष के प्रजनन अंगों का काम स्पर्म और सीमेन का उत्पादन करना है। सेक्स के दौरान स्पर्म और सीमेन महिला के प्रजनन अंगों के अंदर जाते हैं। pregnancy के लिए आवश्यक पुरुष के प्रजनन अंग में लिंग और अंडकोश शामिल है। बात कर लेते हैं लिंग क्या है। लिंग सेक्स के दौरान इस्तेमाल किए जाने वाला एक अंग है जिसके तीन भाग होते हैं। पहला भाग जड़ है जो पेट से जुड़ा होता है, दूसरा भाग शरीर यानी कि शाफ्ट है और तीसरा सिर है। लिंग का सिर पतली स्किन से ढका होता है जिसे मेडिकल लैंग्वेज में हम लोग फोर स्किन कहते हैं। दुनिया के अनेकों शहर में कुछ बीमारियां जैसे कि फाइमोसिस से पीड़ित होने या फिर धार्मिक कारणों से, जिसे कि हम खतना कहते हैं, उसकी मदद से फोर स्किन को लिंग से सिर से हटा दिया जाता है। सेक्स के दौरान जब एक आदमी एजोकुलेशन करता है तो उसके लिंग से स्पर्म निकलता है, जिसमें सीमेन भी मौजूद होता है। स्पर्म लिंग से बाहर निकलकर योनि की मदद से महिला के शरीर में जाता है। उसके बाद गर्भाशय ग्रीवा और फैलोपियन ट्यूब में जाता है, जहां अंडा स्पर्म के साथ निषेचित होता है और pregnancy की जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाती है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं अंडकोश क्या है। अंडकोश को वृषण और हम इंग्लिश लैंग्वेज में टेस्टिकल कहते हैं। ये एक पुरुष के प्रजनन प्रणालियों का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। एक आदमी के पास दो अंडकोश होते हैं जो एक पतली थैली में मौजूद होता है। इस थैली को हम मेडिकल लैंग्वेज में स्क्रोटम कहते हैं। अंडकोश का जो मेन काम है वो स्पर्म और टेस्टोस्टेरोन नामक का हार्मोन का निर्माण करना है, जो pregnancy के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होते हैं। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का काम जो होता है वो सेक्स ड्राइव, प्रजनन क्षमता और मांसपेशियां फिर हड्डियों का विकास करना होता है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं pregnancy के स्टेज के बारे में। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं pregnancy की पहली स्टेज। ओवुलेशन मासिक चक्र का एक हिस्सा है। जब ओवरी से परिपक्व अंडा रिलीज होता है तो उस स्थिति को ओवुलेशन कहते हैं। ये जो प्रोसेस है हर महीने रिपीट होती है, जैसे कि हम सभी जानते हैं, और इस समय एक महिला को गर्भधारण करने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। आमतौर पर एक महिला का मासिक धर्म, जिसे कि हम पीरियड्स कहते हैं, उसका चक्र 28 दिनों का होता है और ओवुलेशन की जो प्रक्रिया होती है वो मासिक धर्म के 11 दिन पहले शुरू होती है। इस दौरान महिला की ओवरी से अंडा बाहर निकलकर फैलोपियन ट्यूब में जाता है। ओवुलेशन के दौरान अपने पति के साथ संबंध बनाने पर महिला के Pregnant होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं pregnancy की दूसरी स्टेज। pregnancy के लिए अंडा और स्पर्म का मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फैलोपियन ट्यूब में अंडा और स्पर्म के संयोजन को फर्टिलाइजेशन कहते हैं। फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया एक महिला में ओव्यूलेशन के चक्र के दौरान होती है। अगर ओव्यूलेशन के दौरान स्पर्म फैलोपियन ट्यूब में मौजूद होता है तो अंडा उसके साथ निषेचित यानी कि फर्टिलाइज हो जाते हैं। हर महिला का शरीर अलग अलग होता है, इसीलिए ये ज़रूरी नहीं है कि हर महिला में माहवारी के 10 दिन बाद ही ओव्यूलेशन होगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि महिला का अंडा लगभग 24 घंटे और एक आदमी का स्पर्म फैलोपियन ट्यूब में लगभग 5 से या फिर 7 दिनों तक जिंदा यानी कि जीवित रहता है। इस दौरान अंडा फैलोपियन ट्यूब तक पहुंच जाता है तो फर्टिलाइजेशन की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। फर्टिलाइजेशन के बाद एक महिला Pregnant हो जाती है। फर्टिलाइजेशन के तुरंत बाद ही बच्चे के जीन और लिंग सेट हो जाते हैं। अगर स्पर्म में एक वाई क्रोमोसोम होता है तो गर्भ में पल रहा बच्चा एक लड़का होता है और अगर स्पर्म में एक एक्स क्रोमोसोम होता है तो गर्भ में पल रहा एक बच्चा लड़की होती है।
तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं pregnancy की तीसरी और आखिरी स्टेज, फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन के बाद अंडा लगभग तीन से चार दिनों तक फैलोपियन ट्यूब में रहता है, लेकिन फर्टिलाइजेशन के 24 घंटे के अंदर इसकी कोशिकाएं तेजी से विभाजित होने लगती है। विभाजित अंडा धीरे धीरे फैलोपियन ट्यूब के जरिए गर्भाशय यानी कि यूटेरस में जाने लगता है। जब अंडा विभाजित होकर यूटेरस वॉल यानी कि गर्भाशय के अस्तर से जुड़ने लगता है तो इस प्रोसेस को हम इम्प्लांटेशन कहते हैं। यह गर्भाशय के अस्तर से तब तक जुड़ा होता है जब तक कि बच्चा जन्म लेने के लिए तैयार ना हो जाए। दोस्तों, बहुत सी महिलाओं के मन में ये सवाल चल रहा होगा कि हम pregnancy के लिए अपने शरीर को कैसे तैयार करें। तो दोस्तों, अपने वजन यानी कि वेट का खास ध्यान रखें। मोटापा के कारण आपको गर्भधारण करने में काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अपने पीरियड साइकिल को चेक करें और पीरियड्स की शुरुआत या फिर लास्ट के बीच के समय को आप मेज़रमेंट करें यानी कि नापें। अगर किसी प्रकार का टीकाकरण मिस हो गया है तो डॉक्टर से आप ज़रूर एक बार कंसल्ट कर लें। और pregnancy के दौरान न्यूरल ट्यूब दोष को रोकने के लिए अपनी डाइट में फॉलिक एसिड से भरपूर खान पान की चीज़ों को ज़रूर शामिल करें। इसके अलावा स्वास्थ्य और संतुलित आहार का सेवन करने से शरीर में आवश्यक विटामिन और मिनरल्स की पूर्ति होती है, जिससे गर्भधारण में मदद मिलती है। इसके अलावा दोस्तों, आप डेली सुबह और शाम में एक्सरसाइज, योगा ज़रूर करें, मेडिटेशन करें, क्योंकि इससे आपके शरीर और मन के बीच तालमेल बैठता है, जिससे गर्भधारण में मदद मिलती है। साथ ही साथ दोस्तों, अपनी बॉडी का चेकअप जरूर करवाते रहें ताकि सही समय पर आंतरिक बीमारियों की जांच और इलाज किया जा सके। इसके अलावा दोस्तों, मैं फ्री में आप लोगों को एक एडवाइस दे देती हूँ कि जब महिला की ओवरी से अंडा रिलीज़ होता है तो एक आदमी का स्पर्म पहले से फैलोपियन ट्यूब में मौजूद होना चाहिए। ओवरी से रिलीज़ होने के बाद अंडा लगभग 24 घंटे तक जिंदा रहता है। इन 24 घंटों के अंदर एक आदमी का स्पर्म महिला के फैलोपियन ट्यूब में मौजूद होना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। बाकी आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलेंगे फिर इसी तरह से अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए और अपने आने वाले बच्चे का भी।